पंजाबी बाड़ा के लोगों ने करीब 50 साल पुरानी सेवर लाइन को बदले जाने से खुशी का महाल है परिवेन मंत्री मोलचन चर्मा ने आज बल्लवगड के पंजाबी बाड़ा एरिये में सेवरेज और पानी की लाइन डालने के काम की शुरुआत की है परिवेन मंत्री ने स्थानिय लोगों के हाथों नारियल तुड़वा कर काम को शुरू कराया इस मौके पर स्थानिय लोगों ने मोलचन चर्मा का अभार चताया वहीं परीवयन मंत्री मोलचन शर्मा ने स्थान ये लोगों को शेहर में ज़दा से ज़दा विकास कार्य कराने का भरोसा दिया है। परीवयन मंत्री ने कहा कि पंजाबी बाडा में ब्राह्मन बाडा को भी नाली मुก्त किया जाएगा। पंजाबी वाड़ा बहुत नंबे समय से दिमाद थी और यह 55 साल से हालत थी कि शीवर पानी बहुत बुरी हालत थी आज 87 लाग कव घाट का शीवर का पानी के लाइन तो पूरे बाड़ी में गिरिन और जल्दी से जल्दी बाइस से पहले बाड़ा सर आपने आज एक और गोशना की पंजाबी वुक्त पंजाबी वुक्त नाली मुक्त पंजाबी वाड़ा क्या पूरा शेहर नाली मुक्त होने जा रहा है मैं सारे धीरे धीरे जहां चल रहा है उसको नाली मुक्त करने जा रहा है बल्लाड उद्धान सागों जहां बड़े-बड़े सीवर डिस्पोज बने वापने नाली मुट का हरी व्यार देती है आज़े इस वादी हम नाली को पूरे शेहर को करें और यह फराना वाड़ा है इसको नाली मुट करें यह लोगों का दिल है जमो कश्मीर के बढ़गां